इंडियन सिटीज विश्व की पुरानी सिटीज में से एक मानी जाती है, जहां आज देश में कई ऐसे शहर हैं जिनका इतिहास हजारों साल पुराना है। ये पुरानी सिटीज आधुनिक भारत के हिसाब से सोचकर नहीं बनाई गई और इसके लिए इनके अंदर रोड सिर्फ पेडेस्ट्रियन और घोड़ों के द्वारा खींचे जाने वाले बग्गियों के हिसाब से प्लान किए गए थे। इवन ब्रिटिश टाइम्स में भी नैरो लेन वाली सिटीज प्लान की गई थी, जिसके कारण आज भारत के ज्यादातर अनप्लान्ड और कंजेस्टेड दिखने वाले शहर हमें देखने को मिलते हैं ज्यादातर हिस्सों में। पर इन सब के बीच Chandigarh एक ऐसा शहर निकल कर आता है जो इतना परफेक्टली प्लान किया गया है कि ये देश के अंदर बिना किसी डाउट के बेस्ट शहर कई बार डिक्लेयर कर दिया जाता है डिजाइन के हिसाब से। पर आखिर Chandigarh अस्तित्व में कैसे आया, या कोई बड़ी इंडस्ट्री तो नहीं है, तो ये प्लान सिटी का मकसद क्या था, आज इसी के बारे में हम जानेंगे। Chandigarh उत्तर भारत की union territory और planned city है। ये शहर Punjab और Haryana दोनों स्टेट का कॉमन कैपिटल है। ये हिमालय के शिवालिक रेंज के foothills पर स्थित है और लगभग 114 स्क्वायर किलोमीटर का क्षेत्र कवर करता है। Chandigarh का नाम चंदी और गढ़ इन दो शब्दों से मिलता है। चंदी हिंदू देवी चंदी को रेफर कर रहा है और गढ़ यानी किला। इस नाम का मूल चंदी मंदिर से प्राप्त हुआ है, जो कि Panchkula जिले में इस शहर के पास स्थित एक प्राचीन मंदिर है। पर आज के Planned city Chandigarh के अस्तित्व में आने का इतिहास काफी अलग रहा है। साल 1947 में भारत के पार्टीशन के हिस्से के रूप में Punjab के पुराने प्रोविंस दो हिस्सों में बट गए। ईस्टर्न Punjab भारत के अंदर गया, जबकि वेस्टर्न Punjab पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। विभाजन के बाद अनडिवाइडेड Punjab की राजधानी जो लाहौर हुआ करती थी वो पाकिस्तान का हिस्सा बन गई। इसलिए अब भारत के ईस्टर्न Punjab के पास लाहौर के न होने के वजह से राजधानी पाने के लिए एक प्रॉब्लम आ गई। भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने एक पूर्णतः नया और आधुनिक शहर निर्माण करने का एक सपना देखा था, जो ईस्टर्न Punjab की राजधानी के तौर पर स्थापित किया जाता, और ये पहला कंसेप्चुअलाइजेशन था। तब के ईस्ट Punjab के मुख्यमंत्री प्रताप सिंह कैरो और चीफ सेक्रेटरी एडवर्ड निर्मल मंगत राय ने Chandigarh को राज्य की राजधानी के रूप में बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। साल 1949 में American planner और architect Albert Mayer को एक नए शहर Chandigarh का निर्माण करने के लिए नियुक्त किया गया। सरकार ने Chandigarh को तब के ईस्ट Punjab के लगभग 50 पौड़ी भाषा बोलने वाले गांवों से कार्व आउट कर दिया। Chandigarh के निर्माण पूरा होने तक हिमाचल प्रदेश के शिमला को राज्य की टेम्पररी राजधानी बना दिया गया था। Albert Mayer ने ग्रीन स्पेसेस के बीच में सुपर ब्लॉक पर आधारित शहर का विकास किया था, जिसमें सेलुलर नेबरहुड्स और ट्रैफिक सेग्रीगेशन पर बल दिया गया था। उनके साइट प्लान ने प्राकृतिक भूमि के गुणों का फायदा उठाया, जमीन के gentle grade promoted proper drainage पर भी ध्यान दिया गया था। मेयर ने साल 1950 में उनकी architect partner Maciej Nowicki के एक विमान दुर्घटना में मृत्यु होने के बाद में शहर पर काम करना बंद कर दिया। सरकारी अधिकारियों ने मेयर और नोविची के स्थान पर Le Corbusier को बुलाया, जिन्होंने मेयर के मूल साइट प्लान के कई तत्वों का उपयोग किया, लेकिन उन्हें उनके नाम से जोड़ा नहीं गया। Le Corbusier ने कई प्रशासनिक इमारतों का निर्माण यहाँ पे किया, जैसे high court, palace of assembly, सेक्रेटरीट बिल्डिंग वगैरह। इन्होंने नए शहर का सामान्य लेआउट भी डिजाइन किया गया था, जिसे सेक्टर्स में विभाजित किया गया। Chandigarh Le Corbusier के कई ओपन हैंड स्कल्पचर में से एक बहुत बड़ा था, जो कि 26 मीटर ऊंचा था और उनके लिए वो एक शांति और संवाद का प्रतीक था। इसके अलावा Le Corbusier के अनुसार सेकेंड मशीन एज को रिप्रेजेंट करने के लिए छह मॉन्यूमेंट्स और प्लान किए गए, जिसमें हाई कोर्ट, असेंबली, सेक्रेटरीट तो शामिल थे, कई इनमें से अधूरे रह गए। इसमें जियोमेट्रिक हिल्स और मार्टियर्स मेमोरियल भी शामिल था। इसमें ड्राइंग्स बनाई गई थी और उन्होंने साल 1956 में इसका काम शुरू किया, लेकिन वो कभी उनको पूरा नहीं कर पाए। यहाँ पे 21 सितंबर 1953 को शिमला से Chandigarh में ऑफिशियल रूप से राजधानी का स्थान बदल दिया गया। हालांकि Chandigarh को भारत के पहले राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद ने 7 अक्टूबर 1953 को इनॉग्रेट किया। शहर के निर्माण के समय खुदाई के दौरान कुछ इंडस वैली के आर्टिफैक्ट्स भी मिले थे, जिससे ये स्पष्ट हो जाता है कि Chandigarh का क्षेत्र एक जमाने में इंडस रिवर वैली सिविलाइजेशन के सेटलमेंट्स का घर था। नवंबर 1 1966 को एक लंबे आंदोलन के बाद भारतीय Punjab राज्य दो हिस्सों में बांट दिया गया। पश्चिमी उत्तरी भाग जो अधिकतर पंजाबी भाषा बोलने वालों से बना हुआ था वो आज का Punjab बना, जबकि जो बचा हुआ भाग था वो हिंदी और हरियाणवी भाषा बोलने वाले लोगों के लिए Haryana के राज्य रूप में बना। Chandigarh दोनों राज्यों की सीमा पर स्थित हो गया था और दोनों शहर को अपने क्षेत्रों में शामिल करने के लिए एक कदम यहाँ पर उठाया गया और इसकी वजह से ये कॉमन राजधानी बनी। लेकिन Chandigarh शहर किसी भी एक राज्य के लिए बहुत ज्यादा पावरफुल जगह न बने और दूसरे राज्यों को इसके वजह से नुकसान ना हो, इसके लिए इसे एक केंद्र शासित शहर बनाया गया और इसके लिए ये शेयर्ड कैपिटल बन पाया दोनों राज्यों का। वर्तमान में Chandigarh एटीन सेंचुरी के आखिरी दौर में एक छोटे से प्रिंसिपैलिटी का शहर था, जहां मनी मजरा में एक छोटा सा किला था। 2016 तक शहर का पहले के गांव अब कुछ सेक्टर्स के मॉडर्न ब्लॉक्स में बस गए हैं, जिनमें बुरेल और अटावा शामिल है और धीरे धीरे जैसे शहर बढ़ता जाएगा वैसे कई गांव इसके अंदर विलीन होते जाएंगे। Chandigarh पोस्ट इंडिपेंडेंस के लिए India की अर्लीस्ट प्लान सिटीज के रूप में बाहर आई और इंटरनेशनली अपने architecture और urban design के लिए जानी गई। Chandigarh ने अपने शुरुआती निर्माण के समय बहुत तेजी से विकास किया और इसी ने Mohali और Panchkula के विकास को भी बढ़ाया, जिससे इस एरिया को as tri city metro area के तौर पर जाना जाता है, जिसकी टोटल जनसंख्या 1.6 मिलियन से अधिक है। इस शहर की पर कैपिटा इनकम देश के अंदर वन ऑफ द हाईएस्ट है और इस union territory में भारतीय states और union territories की सबसे हाईएस्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स को भी देखा जाता है। 2015 में एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स के द्वारा किए गए सर्वे ने Chandigarh को हैप्पीनेस इंडेक्स के अंदर भी भारत के हैप्पी सिटी के तौर पर दर्ज करवाया और बीबीसी द्वारा पब्लिश एक आर्टिकल में Chandigarh के द्वारा कुछ विशेष नोन master plan cities तौर पे से माना गया। Chandigarh हमेशा से planned cities बनाने के लिए देश को इंस्पायर करती आई है, जिसके कारण इसके आसपास Mohali और Panchkula जैसे planned cities भी है और अभी Chandigarh भी देश के टॉप शहरों में से बनता जा रहा है।